नमस्कार दोस्तों, computervidya में आपका स्वागत है। आज के इस सेशन में हम पढ़ेंगे screen printing में कौन-कौन से सामान का उपयोग किया जाता है, स्क्रीन प्रिंटिंग सामग्री कहां से खरीद सकते हैं और स्क्रीन प्रिंटिंग सामग्री की कीमत क्या होती है। आपके सामने स्क्रीन प्रिंटिंग सामग्री की लिस्ट दी गई है। स्क्रीन प्रिंटिंग में कुल चौदह प्रकार के सामानों की ज़रूरत पड़ती है। आइए इन सामग्री को एक एक करके जान लेते हैं। सबसे पहले आपको इस तरह के एक लकड़ी के बॉक्स की ज़रूरत पड़ेगी, जिसे आप कारपेंटर से बनवा सकते हैं। इस लकड़ी के बॉक्स की साइज टू बाई थ्री रख सकते हैं। लकड़ी के बॉक्स के अंदर दो ट्यूबलाइट लगाने पड़ते हैं तथा इस लकड़ी के बॉक्स के ऊपर एक कांच की प्लेट लगी होती है, जिस प्लेट की मोटाई आप 6 एम एम से लेकर 10 एम एम तक रख सकते हैं। इस लकड़ी के बॉक्स के साइड में एक लकड़ी का गुटका लगाना पड़ता है, जिसके सहारे हम स्क्रीन फ्रेम को इससे अटैच कर सकते हैं। इस तरह के आपको स्क्रीन फ्रेम की ज़रूरत पड़ेगी। आप शुरुआत में एक या दो स्क्रीन फ्रेम रख सकते हैं। इस स्क्रीन फ्रेम पर ही हम डिजाइन को छापते हैं तथा आपको एक क्लेम की ज़रूरत पड़ेगी। इस क्लेम की सहायता से हम इस स्क्रीन फ्रेम को लकड़ी के बॉक्स में अटैच करते हैं। अब आपको बटर पेपर डिज़ाइन एवं प्रिंटिंग इंक की ज़रूरत पड़ेगी। जिस डिज़ाइन को आप स्क्रीन में छापना चाहते हैं उसे कंप्यूटर की सहायता से बटर पेपर पर हम प्रिंट ले लेते हैं तथा जिस कलर में हम उस डिज़ाइन को छापना चाहते हैं उस कलर के प्रिंटिंग इंक की हमको ज़रूरत पड़ेगी। इसके पश्चात आपको कोटिन, सेंसिटाइजर और एक प्लास्टिक जार की ज़रूरत पड़ेगी। कोटिन और सेंसिटाइजर के मिश्रण से एक हरे कलर का पेस्ट बनाया जाता है, जिसे स्क्रीन फ्रेम पर लगाया जाता है, जैसा आपने वीडियो में देखा होगा। आपको इस तरह के स्कूजी की ज़रूरत पड़ेगी। आप शुरुआत में एक या दो स्कूजी रख सकते हैं और इस स्कूजी की सहायता से ही हम स्क्रीन फ्रेम से स्क्रीन पर डिज़ाइन को छापते हैं। इसके पश्चात आपको एक एयर गन और गिट्टी की कुछ छल्ली लगभग पाँच किलो की ज़रूरत पड़ेगी। एयर गन की सहायता से हम स्क्रीन फ्रेम में लगे कोटिन को सुखाते हैं तथा गिट्टी की छल्ली की सहायता से स्क्रीन फ्रेम के ऊपर भार डाला जाता है। स्क्रीन फ्रेम का यूज़ बार-बार किया जा सकता है, अतः स्क्रीन फ्रेम को एक बार यूज करने के बाद उसे साफ करने के लिए बोरिक पाउडर, निरमा पाउडर एवं मिट्टी तेल का यूज किया जाता है।
मिट्टी तेल की सहायता से हम स्क्रीन फ्रेम में लगे इंक को साफ करते हैं तथा स्क्रीन फ्रेम की डिजाइन को साफ करने के लिए निरमा पाउडर एवं बोरिक एसिड का यूज़ किया जाता है। स्क्रीन प्रिंटिंग में यूज़ होने वाले सभी सामग्रियों को आप अपने शहर में उपस्थित किसी भी कार्ड शॉप में जाकर खरीद सकते हैं। अगर आप screen printing business स्टार्ट करने वाले हैं तो इस प्राइस लिस्ट को देखकर आप अपना बजट तैयार कर सकते हैं। आज के इस सेशन में आपने जाना स्क्रीन प्रिंटिंग में कौन-कौन से सामान का उपयोग होता है और स्क्रीन प्रिंटिंग सामग्री कहां से खरीदी जा सकती है तथा स्क्रीन प्रिंटिंग सामग्री की क्या कीमत होती है। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.